तो साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, I hope आप सब अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं मार्केट अपडेट के बारे में। क्या ऐसा हो गया जिसके कारण बिटकॉइन वापस से 31,000 से नीचे गिर के 30,000 के आसपास तक आ गया, ऐसी कौन सी बैड न्यूज़ थी उसके बारे में यहाँ पे बात करेंगे। बिटकॉइन इथीरियम का चार्ट लेंगे, अल्ट कॉइन के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। वैसे अगर आपने कल का लाइव देखा होगा तो हमने आपको एक इंडिकेशन यहाँ पे दे दिया था, बता दिया था कि देखो फियर एंड ग्रीड इंडेक्स बहुत ही ज़्यादा हाई यहाँ पे चल रही है। कल यहाँ पे सिक्सटी था ग्रीड और यहाँ पे हमने आपको बताया था कि जब इतना ज़्यादा यहाँ पे ग्रीड हाई हो तब आपको थोड़ा सा सेफ रहना चाहिए। वेल्स इसी का फ़ायदा लेके आपको फोमो में डाल के कि यहाँ पे मार्केट बहुत बुलिश है और आपको यहाँ पे ट्रैप कर सकते हैं, मार्केट एकदम से डंप कर सकता है। थर्टी वन थाउजेंड का सपोर्ट लेवल हमने बताया था और बोला था अगर वो ब्रेक हुआ तो थोड़ा सा मार्केट और डंप करेगा, अल्ट कॉइन भी थोड़ा सा डंप करेंगे, इसलिए पार्ट में एंट्री करिएगा, सोच समझ के यहाँ पे करिएगा, अदरवाइज आप यहाँ पे फंस सकते हैं। तो इस वीडियो में उसी के बारे में बात करेंगे, बिटकॉइन इथेरियम का चार्ट लेंगे और अल्ट कॉइन के बारे में थोड़ा सा बात करेंगे। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा यार, जिससे आपको ऐसे वीडियोस देखने को मिलते रहें। अभी जैसे ही मार्केट में थोड़ा सा मोमेंटम आया था, हमने बहुत सारे अच्छे अच्छे कॉल्स दिए, बहुत अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट हुआ। और भी ऐसे प्रॉफिट के लिए आपको चैनल को, टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर कर लेना चाहिए, जिससे वहाँ पे आपको अपडेट मिलती रहे। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर हम बात करें बिटकॉइन के बारे में, तो देखो कल के वीडियो में हमने आपको बताया था कि बुलिश पेनेंट यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है, पर यह रीटेस्ट करने आ रहा है। थर्टी वन थाउजेंड का यहाँ पे रीटेस्ट है। अगर थर्टी वन थाउजेंड टेस्ट करके और बाउंस कर जाता है तो बहुत अच्छा रहेगा मार्केट के लिए, पर अगर ये बाउंस नहीं करता है, थर्टी वन थाउजेंड यहाँ पे ब्रेक करता है नीचे की ओर, तो प्रॉब्लम हो सकती है। कल के चैनल पे भी अगर आप देखोगे तो हमने यहाँ पे एक ऑडियो आपको सेंड किया था, तीस हज़ार सात सौ चल रहा था उस समय आपको अलर्ट किया था हमने कि तीस हज़ार सात सौ है। अगर ये यहाँ पे ब्रेक करता है, तीस हज़ार तक जाता है तो थोड़ा सा अल्ट कॉइन गिरेंगे, इसलिए अभी आपको सोच समझ के थोड़ा सा एंट्री करना है, बहुत ज़्यादा फोमो में नहीं आना है। और वही हुआ, लगभग तीस हज़ार डॉलर के भी नीचे बिटकॉइन चला गया था, पर अभी भी तीस हज़ार तीन सौ को होल्ड कर रहा है। होपफुली ये यहाँ पे अगर यहाँ से बाउंस कर जाता है, तीस हज़ार को अगर यहाँ पे ब्रेक नहीं करता है तो सही रहेगा, अल्ट कॉइन अच्छा बाउंस कर सकते हैं। नहीं तो अगर तीस हज़ार ब्रेक किया तो अल्ट कॉइन से आपको निकलना चाहिए, क्लियर बोल रहा हूँ, उसको थोड़ा सा आपको यहाँ पे निकाल देना चाहिए, भले थोड़ा बहुत स्टॉप लॉस हो ज़रूर लगा के यहाँ पे रख लेना, क्योंकि अगर तीस हज़ार ब्रेक हुआ तो ये फिर हंड्रेड डेली मूविंग एवरेज को भी टेस्ट करने जा सकता है बिटकॉइन, जो कि यहाँ पे है अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ के आसपास में है। और इतना अगर गिरता है ना तो अल्ट कॉइन वापस से दस से बीस परसेंट गिर जाएंगे, फिर आपको वहाँ पे डिप में एंट्री करनी चाहिए। तो बहुत सारे अल्ट कॉइन अभी अच्छा खासा यहाँ पे मोमेंटम दिखा रहे हैं, बाउंस कर रहे हैं, पर वही है बिटकॉइन को थर्टी थाउजेंड होल्ड करना चाहिए। अगर नहीं होल्ड करेगा तो फिर आपको यहाँ पे सेफ हो जाना है, फिर ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है, फिर डिप में हो सकता है दस बीस परसेंट और डिप में आपके अल्ट कॉइन आते हुए दिखाई दें। दूसरे कॉइन की अगर हम बात करें जो है इथीरियम हमारा है, तो इथीरियम का भी हमने आपको बोला था रीटेस्ट करेगा उन्नीस सौ पचास डॉलर का लेवल, उन्नीस सौ पचास डॉलर के लेवल के नीचे आ चुका है। अगर ये यहाँ पे बाउंस कर जाता है तो अच्छा रहेगा, नहीं तो हम जा रहे हैं नीचे की ओर। पहला टारगेट रहेगा लगभग यहाँ पे 1850 और उसके नीचे अगर हम जाते हैं तो लगभग 1800 डॉलर के आसपास में हम यहाँ पे देखेंगे। तो इथीरियम में भी 1950 डॉलर के ऊपर इथीरियम निकलना चाहिए तो यहाँ पे सेफ रहेगा, अदरवाइज़ यहाँ पे हम और ज़्यादा नीचे की ओर जा सकते हैं। नीचे के दोनों टारगेट यहाँ पे दे दिए हैं तो इन पे आपको नज़र रखनी है। XRP का भी हमने कल आपको चार्ट लिया था, यहाँ पे XRP का हमने आपको बताया था। XRP में आपको बोला था 65 सेंट का वेट करना चाहिए, बहुत ज़्यादा फोमो में मत आओ, यहाँ पे लॉन्ग मत करना, नहीं तो आप बुरा फंसोगे। और देखो जिन जिन लोगों ने बात मानी थी वो लोग यहाँ पे बच गए। बहुत सारे लोग जो है ना फोमो में आके हाई पे जंप कर जाते हैं कि अब तो बस दो डॉलर जाएगा, दस डॉलर जाएगा, क्योंकि वीडियो भी ऐसे आते हैं, कोई कोई तो पाँच सौ डॉलर, एक हज़ार डॉलर के प्रेडिक्शन करने लगता है। तो ऐसे में लोग फोमो में आके कि यार अब तो लोग बहुत बड़े बड़े प्रेडिक्शन दे रहे हैं, तो अभी तो सत्तर सेंट अस्सी सेंट ही है, तो चलो यहाँ पे ले लेते हैं एंट्री, और इस चक्कर में वो जंप कर जाते हैं और जैसे ही जंप करते हैं यहाँ पे एकदम से डंप आना स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पे देखो बेस्ट एंट्री अगर आपको चाहिए सिक्सटी फाइव सेंट के आसपास का वेट करो, यहाँ पे एक बार ज़रूर आएगा, टेस्ट करेगा, फिर उसके बाद में यहाँ पे आपको एक अच्छी एंट्री मिल सकती है। तो ये था बिटकॉइन, इथीरियम और XRP का एनालिसिस। यहाँ पे अगर हम बात करें न्यूज़ की, देखो मार्केट में ऐसी कोई भी न्यूज़ नहीं है जिसके कारण मार्केट इतना बुरा डंप किया है। एक ही मेन न्यूज़ आई थी, वो थी Binance की तरफ से, और वो न्यूज़ ये है दोस्तों, Binance यहाँ पे अपने 1000 एम्प्लॉयज़ को आ, बाहर कर रहा है, और ये हो रहा है क्योंकि यहाँ पे जस्टिस डिपार्टमेंट की जो है इन्वेस्टिगेशन चल रही है, इसके कारण वो उनको बाहर का रास्ता दिखा रहे हैं। अभी तक पूरे बेयर मार्केट में अगर आप देखोगे तो Binance ने एक भी एम्प्लॉय को नहीं निकाला था, पर अभी यहाँ पे न्यूज़ आ रही है कि एक हज़ार एम्प्लॉयज़ को ये बाहर कर रहे हैं, और ये थोड़ा सा हो सकता है नेगेटिव न्यूज़ हो, पर ये मार्केट के लिए इतनी नेगेटिव न्यूज़ नहीं है जितनी यहाँ पे आ, लोग अंदाज़ा लगा रहे हैं। तो यही एक न्यूज़ आई थी और इससे ज़्यादा मुझे नहीं लगता कोई इम्पैक्ट पड़ने वाला था, पर फिर भी यहाँ पे एक न्यूज़ तो है, बेरिश न्यूज़ तो है। पर जो सबसे मेन जो जिसे मैं देख रहा हूँ वो है यहाँ पे दोस्तों, देखो कल यहाँ पे XRP की जब यहाँ पे परसों न्यूज़ आई, पूरा मार्केट फोमो में आ गया, बिटकॉइन भी लगभग इकतीस हज़ार आठ सौ के आसपास तक यहाँ पे चला गया था, और उससे एक अच्छा मार्केट में फोमो आया, हर कोई यहाँ पे बुलिश हो गया कि अब तो मार्केट ऊपर जा रहा है, और चालीस हज़ार डॉलर पचास हज़ार डॉलर तक के प्रेडिक्शन बड़े बड़े आने लग गए। लोग यहाँ पे फोमो में आए, उन्होंने बड़े बड़े लॉन्ग्स की पोजीशन यहाँ पे बना ली। अभी भी अगर आप देखोगे तो 149 मिलियन डॉलर के लॉन्ग्स की यहाँ पे पोजीशन लगी है 24 आवर में, 80% लोग लॉन्ग करके बैठे हैं, और यही कारण है कि वेल्स यहाँ पे मार्केट को जस्ट अपोजिट मूव करा देते हैं, क्योंकि यहाँ पे इनको लिक्विडेट करना बहुत ज़रूरी है। जो बहुत ज़्यादा बुलिश है उनको लिक्विडेट करेंगे, वीकेंड्स को निकालेंगे, फिर उसके बाद भले ही मार्केट यहाँ पे ऊपर चला जाए। तो 24 घंटे में देखो छप्पन हज़ार चार सौ लोग यहाँ पे लिक्विडेट हो चुके हैं, और लगभग लिक्विडेशन जो है 159 मिलियन डॉलर का है लॉन्ग्स का, और 59 मिलियन डॉलर लगभग यहाँ पे शॉर्ट्स भी लिक्विडेट हुए। दोनों साइड में लिक्विडेशन हुआ है, पहले शॉर्ट्स हुए फिर उसके बाद में लॉन्ग लिक्विडेट हुए, तो लॉन्ग्स की संख्या बहुत ज़्यादा है। इस कारण से मुझे लगता है वेल्स ने यहाँ पे मार्केट को मैनिपुलेट किया और मार्केट में यहाँ पे बुल ट्रैप में लोगों को फंसा के एकदम से मार्केट को यहाँ पे डंप करा दिया। और यही एक बड़ा रीज़न है जिससे यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग लिक्विडेट हुए हैं। बाकी देखो मेरे हिसाब से बिटकॉइन में अगर आप यहाँ पे तीस हज़ार डॉलर का लेवल हम यहाँ पे होल्ड करते हैं तो बढ़िया रहेगा, और तीस हज़ार डॉलर के लेवल तक ही आपको अल्ट कॉइन को रखना है, नहीं तो अल्ट कॉइन दस से बीस परसेंट और गिरेंगे। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए कर रहे हो तो डिप में बाय कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, पार्ट पार्ट में एंट्री करो, बढ़िया रहेगा, क्योंकि ऑलरेडी बहुत ही डिप में कॉइन है। पर फिर भी पाँच से दस परसेंट का गैप जरूर रखना, क्योंकि अगर अल्ट कॉइन यहाँ पे बिटकॉइन जो है ना तीस हज़ार डॉलर ब्रेक करेगा तो अल्ट कॉइन दस से बीस परसेंट और नीचे गिरेंगे, फिर वहाँ पे आपको एक और डिप मौका यहाँ पे मिलने वाला है। तो बिटकॉइन में तीस हज़ार डॉलर के लेवल पे नज़र रखो, अल्ट कॉइन जो भी अभी है उस पर स्टॉप लॉस लगा के होल्ड करो, बहुत ज़्यादा फोमो में भी नहीं आना है। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए बाय कर रहे हो तो उनको पार्ट में यहाँ पे एसआईपी करो और होल्ड करके यहाँ पे चल सकते हो। बाकी यही था दोस्तों आज का ये वीडियो। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दो, चैनल पर आए हो सब्सक्राइब करके जाना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.